Hello friends, welcome to Learn Services, this is Ram Soni. आज हम डिस्कस करेंगे एक ऐसे महत्वपूर्ण मुद्दे के बारे में जो वाकई देश में लिया गया ये पहला स्टेप है। झारखंड सीएम ने अनाउंसमेंट किया है कि पेट्रोल जो है पच्चीस रुपए वहां पे सस्ता मिलेगा। वेल देखिए, यहाँ पे पता होना चाहिए पच्चीस रुपए कैशबैक के फॉर्म में मिलेगा। अब जानेंगे बेसिकली फायदा किसको मिलेगा, ये फायदा कब से मिलेगा, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, क्या यह स्टेप जो झारखंड सीएम ने लिया है, क्या ये सही कदम है? That's one of the very important topic. आइए डिस्कशन की शुरुआत करते हैं। स्टार्ट करने के पहले आपको बता दूं, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो आप Learn Services नाम का Telegram Group ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पे क्लासेस की इन्फॉर्मेशन तो शेयर की जाती है, लेकिन उसका पीडीएफ भी शेयर किया जाता है, तो ये सारा का सारा जो पीडीएफ है आपको वहां भी मिल जाएंगे, है ना। और चलिए शुरू करते हैं। सीएम है वहां पे हेमंत सोरेन, इन्होंने अनाउंसमेंट किया है कि जो बीपीएल फैमिलीज हैं, मतलब जो बिलो पॉवर्टी लाइन फैमिलीज हैं, इनको बेसिकली पच्चीस रुपए पर लीटर कैशबैक मिलेगा। अब देखिए ये कैशबैक कैसे है, जैसे मान लीजिए सपोज करिए आपने सौ रुपए में पेट्रोल खरीदा एक लीटर, तो यहाँ पे आपको पच्चीस रुपए कैशबैक के फॉर्म में मिल जाएगा। अब देखा जाए तो ये अनाउंसमेंट इन्होंने किया है अपने दो साल पूरा होने के कार्यकाल में। ऐसे आमतौर पर ये होता है कि जो पार्टी होती हैं वो अगले चुनाव की तैयारी करने के लिए इस तरह से अनाउंसमेंट करती हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसी कंडीशन नहीं है। यहाँ पे इनके दो साल पूरे हो गए हैं और दो साल पूरा करने के लिए इन्होंने ऐसा अनाउंसमेंट किया, तो आप कह सकते हैं उस हिसाब से देखने में थोड़ा पॉजिटिव स्टेप दिखता है। लेकिन हम जानेंगे इससे गवर्नमेंट को कितना नुकसान होगा और साथ में क्या गवर्नमेंट को ऐसे स्टेप लेना चाहिए। लेकिन इसके अलावा देखें तो यहाँ पे ये है, लेकिन यहाँ पर एक लिमिट भी है। ऐसा नहीं कि आप कितना भी लीटर लेना चाहें, यहाँ पे एक लिमिट है कि दस लीटर ही आपको हर महीने यहाँ पर पेट्रोल में ये जो कैशबैक है वो मिलेगा। मतलब एक महीने में एक आदमी को ढाई सौ रुपये तक का यहाँ पे मुनाफा हो सकता है पेट्रोल की खरीदी में। नाउ यहाँ पर देखा जाए तो ये स्कीम का फायदा आपको मिलेगा छब्बीस जनवरी से। छब्बीस जनवरी दो हज़ार बाईस से ये बेनिफिट आपको मिलना शुरू होगा। तो हमने तीन चीजें जानी। पहली, twenty five rupees पर लीटर कैशबैक मिलेगा आपको, आपके बैंक अकाउंट में आएगा। दूसरा, दस लीटर मैक्सिमम लिमिट है, इससे ज़्यादा आप नहीं ले सकते, इससे ज़्यादा आपको कैशबैक का बेनिफिट नहीं मिलेगा कि पता चला आप कालाबाजारी शुरू कर दो, आप उतना दस लीटर लो और फिर उसको बेच दो, दैट्स not allowed. इसके अलावा देखा जाए तो ये बेनिफिट जो है आपको छब्बीस जनवरी से मिलेगा। ये तीन चीज़ें आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। नाउ लेकिन एज ऑफ नो हमारे देश में हम पेट्रोल प्राइसेस की बात करें कि हमारे देश में as of now petrol prices क्या हैं। जैसे चेन्नई की बात करें, जो मेजर सिटीज है, चेन्नई में जो पेट्रोल है वो एक सौ एक रुपये है। दिल्ली में जो पेट्रोल प्राइसेस है वो पंचानवे रुपये है। कोलकाता में एक सौ चार रुपये है। मुंबई में तो और महंगा है, एक सौ नौ रुपये है। मतलब कुछ सिटीज़ में पेट्रोल बहुत ही महंगा है। यदि आप बात करें आपकी और सिटीज़ में यदि हम देखें, एज ऑफ now जैसे आगरा है, उत्तर प्रदेश में पेट्रोल की प्राइस थोड़ी कम है, लेकिन मध्य प्रदेश में स्पेशली भोपाल की बात करें, भोपाल में पेट्रोल बहुत महंगा है, एक सौ सात रुपये पेट्रोल है। आप सोच सकते हैं कितना महंगा है। इसके अलावा जैसे बाकी जगह चंडीगढ़ है, जगहों में पेट्रोल सस्ता है, लेकिन हमारे मध्य प्रदेश में या महाराष्ट्र की बात करें, औरंगाबाद में, यहाँ पे पेट्रोल वाकई इस समय काफ़ी महंगा है। नाउ यहाँ पे एक कंसर्न बनता है कि आखिर पेट्रोल और डीजल इतना महंगा जब होता है तो यहाँ पर बहुत सारे लोग इस तरह से आंदोलन चलाते हैं कि नहीं पेट्रोल और डीजल की प्राइसेस कम होनी चाहिए। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग जो हैं कुछ ओपिनियन देते हैं, हालांकि वो ओपिनियन भी काफ़ी जेन्युइन लगता है। उनका कहना यह है कि पेट्रोल और डीजल हमारे देश में तो मैन्युफैक्चर होता नहीं है, पेट्रोलियम हम दूसरी कंट्री से लेके आते हैं, और जब पेट्रोलियम दूसरी कंट्री से लेके आते हैं तो उसको सस्ता हम कैसे कर दें। ये एक बड़ा कंसर्न बनता है कि पेट्रोलियम जब आप दूसरी कंट्री से ला रहे हो, आपके देश में तो मैन्युफैक्चर हो नहीं रहा है कि जितना चाहो उतना मैन्युफैक्चर कर लो, जब दूसरी कंट्री से सामान लेके आ रहे हैं तो वो कितना सस्ता करें। देखते हैं ये बात की जो लॉजिक है वो कितनी सही है। वेल देखिए, as of now present time में जो पेट्रोल की प्राइसेस तो आपने देखा, लेकिन यहाँ पे टैक्सेस जो हैं पेट्रोलियम में बहुत ज्यादा लगते हैं। देखिए, यदि कोई सामान आप एक कंट्री में बन रहा है तो आमतौर पर उसमें टैक्स आप ज़्यादा भी लगा सकते हो, लेकिन जो सामान आप दूसरी कंट्री से लेके आ रहे हो उसमें यदि आपने बहुत सारा टैक्स लगा दिया तो डेफिनेटली इसके कारण वो सामान और महंगा हो जाएगा। तो हमारे देश में जो जीएसटी लगती है किसी प्रोडक्ट में, जो जीएसटी मतलब गुड्स एंड सर्विस टैक्स है, मैक्सिमम टैक्स की जो लिमिट है वो है अट्ठाईस परसेंट। लेकिन यदि हम पेट्रोल के प्रोडक्ट की बात करें तो यहाँ पर पेट्रोल या डीजल में पचास परसेंट तक टैक्स लगता है। यदि आप इसका डिवीजन करें, जो public sector oil marketing companies हैं उनके यदि हम बात करें कि यहाँ पे उनको कितना टैक्स देने के बाद में कितनी प्राइसेस बनती हैं, तो आप देखेंगे सोलह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस के इंफॉर्मेशन देखें तो यहाँ पता होना चाहिए price charge to dealers make up to forty two percent of retail price in the case of petrol. मतलब फोर्टी टू परसेंट बेसिकली रहता है और बाकी जो है टैक्स पे करना पड़ता है। और ये डीजल के मामले में फोर्टी नाइन परसेंट रहता है और बाकी टैक्स पे करना पड़ता है। आप देख सकते हैं कितना बड़ा अमाउंट उन्हें टैक्स पे करना पड़ता है। यदि आप देखें तो डीजल में जो दिल्ली में पेट्रोल और डीजल एज ऑफ now मिल रहा है, इसमें एज ऑफ now सोलह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस का यदि आप डेटा देखेंगे तो आपको पता चलेगा fifty four percent retail price जो है पेट्रोल में सेंट्रल और स्टेट के टैक्सेस लगते हैं, मतलब चौवन परसेंट टैक्स अकेले पेट्रोल में लगता है। मतलब यदि आप सौ रुपए का पेट्रोल है यदि इंटरनेशनल मार्केट से आप लेके आ रहे हो तो वहां पे वो प्राइस कितनी हो जाएगी, एक सौ चौवन। मतलब जीएसटी हमारे किसी प्रोडक्ट में मैक्सिमम ट्वेंटी एट परसेंट लगती है, लेकिन हमारे देश में पेट्रोल और डीजल में जीएसटी से बहुत ज्यादा टैक्स लगाया जाता है। तो यहां पर कहीं ना कहीं जो गवर्नमेंट है उसकी जो आ, मतलब बायासनेस जो है वो यहाँ पे देखने मिलती है कि जो सामान हमारे देश में नहीं मिलता उसमें आप इतना टैक्स क्यों लगाते हो। एनी how यहाँ पे देखें तो डीजल की यदि हम बात करें तो डीजल में उनचास परसेंट तक टैक्स लगता है। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें, सेंट्रल गवर्नमेंट कितना टैक्स लेती है तो पता होना चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट जो है बत्तीस दशमलव नौ रुपए पर लीटर पेट्रोल में टैक्स लेती है। और डीजल की बात करें तो इकतीस दशमलव आठ रुपए पर लीटर डीजल में टैक्स लेती है। तो आप देख सकते हैं तो यहाँ पे जो एज ऑफ now जितना डिवीजन है उसमें 31 परसेंट टैक्स ये पेट्रोल में लेते हैं और 34 परसेंट टैक्स डीजल में लेते हैं। मतलब इवनली जीएसटी 28 परसेंट है, उससे ज्यादा टैक्स अकेले सेंट्रल टैक्स लग जाता है, बाकी स्टेट अपना अलग से टैक्स लेते हैं। तो आप यदि हम देखें तो ब्रेकअप यदि आप देखें पेट्रोल और डीजल में कितना क्या है, तो आप देखेंगे जो प्राइसेस हैं, प्राइस चार्ज टू डीलर्स, जो डीलर्स जब पैसे वो सामान लेके आते हैं तो उनको कितना पैसा देना पड़ता है, 44.4, इतने में उनको सामान मिलता है। मतलब एक प्रकार से कह सकते हैं बयालीस परसेंट, मतलब मान लीजिए आपको सौ रुपए में एज ऑफ नो डीजल मिल रहा है तो डीलर को बयालीस रुपए में सामान मिल जाता है, लेकिन बाद में केंद्र उस पर टैक्स लगा देता है कितना, आप देख सकते हैं यहाँ पे बत्तीस दशमलव नौ रुपए पर लीटर, मतलब थर्टी वन परसेंट टैक्स लगाता है। तो ये हो जाता है इकतीस दशमलव आठ रुपए पर लीटर इन्हें पेट्रोल में और डीजल में, सॉरी पेट्रोल में thirty two point nine rupees और डीजल में thirty one point eight percent, मतलब थर्टी वन पॉइंट एट रुपीज ये इन्हें टैक्स पे करना पड़ता है किसको, केंद्र सरकार को। इसके अलावा डीलर का जो कमीशन है वो भी हो गया, तो तीन दशमलव नौ रुपए यहाँ पे डीलर कमीशन हो गया पेट्रोल में चार परसेंट और यहाँ पे तीन परसेंट हो गया डीजल में, मतलब डीलर कमीशन हो गया। इसके बाद सेल्स टैक्स की बात करें, मतलब जो राज्य सरकारें टैक्स लगाती हैं उसमें 24.3 मतलब 23 परसेंट टैक्स पेट्रोल में लग गया और डीजल में 15 परसेंट लगा। ये तो बहुत कम है, ये दिल्ली में है, मतलब दिल्ली सरकार इतना टैक्स लगाती है, बाकी बहुत सारी राज्य सरकारें ढेरों सारा टैक्स लगाती हैं। यदि आप बाकी राज्य सरकारों की यदि हम बात करें एज ऑफ now, जैसे मान लीजिए सपोज करिए हम सबसे ऊपर वाले का देखें, जैसे यहाँ पे आप देखेंगे कर्नाटका की बात करें, जैसे मान लीजिए हम मध्य प्रदेश का केस लेते हैं, मध्य प्रदेश में कितना लगता है, देखिए मध्य प्रदेश में जो टैक्स लगता है पेट्रोल में वो 33 परसेंट टैक्स जो है अकेले पेट्रोल में लगता है, इसीलिए मध्य प्रदेश में पेट्रोल बहुत महँगा है। इवनली जो डीजल की बात करें तो डीजल में 23 परसेंट टैक्स जो है राज्य सरकार लगाती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मध्य प्रदेश में टैक्स बहुत ज्यादा है जो राज्य सरकारें लेती हैं। यदि आप झारखंड की बात करें तो झारखंड में ऑलरेडी टैक्स वैसे ही बहुत कम है। झारखंड की बात करें तो यहाँ पे पता होना चाहिए चौबीस परसेंट केवल टैक्स लेते हैं, मतलब इतना तो डिस्काउंट तो दे रहे हैं, लेकिन इसके अलावा टैक्स ही बहुत कम लेते हैं। और इवनली डीजल की बात करें तो यहाँ पे मात्र 16 परसेंट टैक्स लेते हैं। मतलब कई सारे राज्य ऐसे हैं जो बात तो करते हैं कि हम लोग इसमें टैक्स कम नहीं कर सकते, बेसिकली वो टैक्स कम करना ही नहीं चाहते। जो सामान आपके देश से प्रोड्यूस नहीं हो रहा है तो बेसिकली उसमें टैक्स और कम लेना चाहिए। लोग कहना ये है कि नहीं उसके प्राइसेस में हम कुछ कर नहीं सकते। क्यों नहीं कर सकते? आप मैक्सिमम टैक्स की जो लिमिट है वो अट्ठाईस परसेंट है, लेकिन वहां पे आप पचास परसेंट से ऊपर टैक्स ले रहे हो तो आप क्यों नहीं कर सकते? आप बहुत कुछ कर सकते हो। मैं तो कह रहा हूँ अट्ठाईस परसेंट आप मैक्सिमम ले लो, लेकिन उससे ज़्यादा टैक्स ना लो। इससे क्या है, हमारे देश में जो पेट्रोल और डीजल है ये इसेंशियल प्रोडक्ट्स में आता है और इससे आम आदमियों की जो कमर है वो टूट जाती है। तो कहीं ना कहीं ये भी एक बड़ी समस्या की वजह है। तो आप देख सकते हैं हमारे देश में जो पेट्रोल और डीजल में केंद्र सरकार जो है बहुत ज्यादा टैक्स लेती है। केंद्र सरकार की बात करें तो आप देखेंगे पेट्रोल में जो टैक्स लेती है केंद्र सरकार वो एज ऑफ नो 31 परसेंट लेती है, डीजल में 34 परसेंट लेती है। वहीं पे राज्य सरकारों की बात करें, यदि मध्य प्रदेश जैसी राज्य सरकारों की बात करें तो मध्य प्रदेश में पेट्रोल में 33 परसेंट टैक्स लेते हैं और डीजल की बात करें तो तेईस परसेंट इसमें टैक्स लगता है। मतलब एक बहुत बड़ा अमाउंट जो है टैक्स के फॉर्म में जाता है। मतलब यहाँ पे देखें तो पचास परसेंट से बहुत ज़्यादा ऊपर जो है पेट्रोल में आपको टैक्स पे करना पड़ता है, डीजल में भी यही कंडीशन है। तो ये प्रकार से कह सकते हैं यदि इन टैक्स को यदि हम कम कर दें तो अपने आप पेट्रोल और डीजल के जो प्राइसेस हैं वो हमारे देश में कम हो जाएंगे। That's a possibility right now, but यहाँ पर कहीं ना कहीं जो विल पावर है उसमें केंद्र और राज्य सरकारों के दोनों के विल पावर यहाँ पे काफी महत्वपूर्ण रोल प्ले करेंगे। तो झारखंड सरकार ने ये कदम उठाया, लेकिन झारखंड सरकार का एक और भी स्टेप है। इन्होंने टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए झारखंड टूरिज्म पॉलिसी 2021 भी अनाउंसमेंट किया है। उसमें भी उन्होंने उनका कहना ये है कि यदि यहाँ पे पेट्रोल डीजल सस्ते होंगे तो यहाँ पे टूरिज्म भी प्रमोट करने में काफी महत्वपूर्ण डेवलपमेंट होंगे। एनीवे, ये रहा डिस्कशन इस टॉपिक के बारे में, लेकिन आपका ओपिनियन क्या है ये तो हमने डिस्कस कर लिया, लेकिन आपको क्या लगता है क्या झारखंड सरकार के द्वारा लिया गया जो फैसला है ये कितना जेन्युइन है, और आपको क्या लगता है कि हमारे जो बाकी राज्य सरकारें हैं क्या उन्हें भी इस तरह के स्टेप लेने चाहिए, क्या उन्हें इस तरह से पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस कम करने चाहिए, इसमें ओपिनियन आपके क्या है? डिस्कशन के इस वाइंड अप करते हैं। लेकिन हमारे जो नए फ्रेंड्स हैं वो Learn Services नाम का जो हमारा ये चैनल है इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन के लिए हमारा चैनल डेडिकेटेड है, तो you can follow that channel for the civil service preparation. और साथ में यदि आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं सिविल सर्विस मेंस की, तो आप शाम के चार बजे की मेंस की आंसर राइटिंग क्लास जरूर ज्वाइन करें। वहां पे डिस्कस किया जाता है कि बेसिकली आपको आंसर राइटिंग कैसे करना चाहिए, कैसे आपको इंट्रोडक्शन बनाना चाहिए, कैसे आपको कंक्लूजन बनाना चाहिए, कैसे आपको मिडिल पार्ट फॉर्मेशन करना चाहिए, तो ये सारी चीजें वहां पे डिस्कस की जाती है। तो एक लाइव डिस्कशन में आप जरूर पार्टिसिपेट करें। डिस्कशन को यहीं से वाइंड अप करते हैं, मुलाकात करते हैं आप उस पर, तब तक के बाय बाय एंड टेक केयर।